नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar में मानसून बेदम हो चुका है और उमस भरी गर्मी, चिलचिलाती धूप लोगों को तबाह करके रखी हुई है। लोगों को इंतजार है तो बारिश की कि बारिश हो जाए, थोड़ी सी ही हल्की सी ही बारिश हो, लेकिन बारिश हो जाए ताकि इस उमस भरी गर्मी से लोगों को राहत मिल सके, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। अगर मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो आज क्या की ताज़ा हाल क्या है, आज का weather update क्या रहने वाला है, आपके ज़िले का आज मौसम क्या रहेगा, क्या आज Bihar में बारिश होगी, क्या बरसेंगे। देखिए, मानसून का ये आखिरी महीना चल रहा है, चौथा महीना चल रहा है, लेकिन बावजूद इसके Bihar में ऐसा लग रहा है कि मानसून रूठ चुका है, जिसका, जिसकी परेशानी Bihar के किसानों को झेलनी पड़ रही है। Bihar में मानसून की चाल अब भी सुस्त बनी हुई है। शहर के से गांव तक लोग उमस से परेशान हैं। तेज धूप और उमस के कारण तापमान भी सामान्य से अधिक रहने की बात करें अगर आज यानी बुधवार की, तो बुधवार को कई जगहों पर हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिन तक Bihar में नमी वाली पूर्वा हवा चलती रहेगी और आसमान में बादल छाए रहेंगे। हालांकि हवा चलने से मौसम कुछ सुहाना रहेगा, लेकिन तापमान में बढ़ोतरी के साथ ही उमस भी बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर और पूर्वी विदर्भ में बनी मौसमी प्रणालियों की वजह से बुधवार को patna, गया और दक्षिणी Bihar के कुछ जिलों में छिटपुट बारिश हो सकती है। मुजफ्फरपुर, दरभंगा, कटिहार और सिवान जैसे इलाकों में भी बारिश की कुछ उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार, अनुमान के अनुसार बुधवार को उत्तर Bihar के सभी उन्नीस जिलों में हल्की बारिश हो सकती है, जबकि patna सहित दक्षिण भारत के Bihar के तेरह जिलों में छिटपुट बारिश होने की संभावना जताई गई है। पूर्व बक्सर, अरवल, रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद की बात करें तो यहाँ मौसम शुष्क रहने का पूर्वानुमान है, यानी इन जिलों में बारिश हो सकती है। सितंबर जो मानसून का आखिरी महीना होता है, उसमें Bihar के अधिकतर जिलों में सामान्य से कम बारिश होने के अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार इस साल अब तक Bihar में सामान्य से छब्बीस प्रतिशत कम बारिश हुई है, जबकि अगर जून महीने की बात करें तो जून में बावन प्रतिशत, जुलाई में उनतीस प्रतिशत और अगस्त में चार प्रतिशत सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। सितंबर में भी बारिश कम होने से प्रदेश में लगातार तीसरे वर्ष मानसून की बारिश सामान्य से कम होने के आसार हैं। Bihar में सामान्य तौर पर मानसून सीजन बारह जून से आठ अक्टूबर तक रहता है, लेकिन सत्रह सितंबर के बाद बारिश होने की उम्मीद भी खत्म हो जाएगी। तो देखिए, Bihar में सत्रह सितंबर के बाद मानसून बिल्कुल पूरी तरीके से Bihar से आउट हो जाएगा और उसके बाद बारिश की हल्की भी कोई उम्मीद Bihar में रहने वाली नहीं है। और इस साल सबसे कम वर्षा हुई है, 10 सालों में ये रिकॉर्ड सबसे कम वर्षा हुई है, जिसकी वजह से Bihar के किसान भी काफ़ी परेशान हैं। इस weather update में बस इतना ही। आप देखते रहे News4Nation.